Friends welcome again to my channel. आज की इस न्यू वीडियो में मैं करने जा रही हूँ दो बेबी लोशंस का कंपैरिजन। दोनों एक ही ब्रांड के प्रोडक्ट हैं। फर्स्ट है Johnson's baby lotion and second one is Johnson's cotton touch new born lotion. Johnson's baby lotion की बात करें तो ये काफ़ी पुराना प्रोडक्ट है बच्चों के लिए, काफ़ी सालों से जो है इसका यूज़ किया जाता आ रहा है। ये जो डिब्बा है वो 50 एम एल का है और इसकी एमआरपी जो है वो 50 रुपीज़ है। ये जो पैक है कॉटन टच वाला, इसकी जो क्वांटिटी है वो है 100 एम एल और इसके M R P one fifty rupees है। सो कॉटन टच जो है वो Johnson's baby lotion से थोड़ा एक्सपेंसिव है। पैकेजिंग की बात करें तो इसकी सिंपल सी पैकेजिंग है और इस टाइप से फ्लिप कैप है। और Johnson's cottontouch की पैकेजिंग की बात करें तो इसकी बेबी लोशन के कंपैरिजन में थोड़ी स्ट्रॉन्ग टाइप की पैकेजिंग है, ज़्यादा अट्रैक्टिव है और इस टाइप से इसकी ओपनिंग है। सो इसकी पैकेजिंग ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। ये बेबी लोशन जो है बेबीज़ के लिए बनाया गया है और बेबीज़ के साथ as a moisturiser, as a makeup remover हम भी यूज़ करते हैं। कॉटन टच जो है वो मोस्टली न्यू बॉर्न बेबी की सेंसिटिव स्किन के लिए बनाया गया है, क्योंकि जो बेबी की डेलिकेट स्किन होती है उस पर कभी-कभी एलर्जी हो जाती है, तो उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए इसे स्पेशली फॉर्मुलेट किया गया है। इस बेबी लोशन में कोई एडेड पैराबेन, सल्फेट, डाई और ये चीज़ें नहीं है और वो चीज़ इसमें भी नहीं है। इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसमें कोकोनट ऑयल है, उसके साथ माइल्ड से केमिकल और कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं। और इसके इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए तो इसका मेन इंग्रेडिएंट्स जो है वो है नेचुरल कॉटन। इसमें नेचुरल कॉटन का ब्लेंड है जो कि स्किन को ज़्यादा मॉइस्चराइज रखता है, सॉफ्ट बनाता है, वेलवेटी बनाता है, हील करता है और उसमें विटामिन ई की भरपूरता होती है, तो स्किन को बहुत अच्छे से न्यूट्रिशन मिलता है। ये जो कॉटन टच है न्यू बॉर्न बेबी के लिए काफ़ी सेफ़ है। इससे कभी एलर्जी होने की चांसेस हो सकते हैं अगर बेबी की स्किन पे सूट ना करे तो। कॉटन टच लॉन्ग टाइम तक बेबी की स्किन पर मॉइस्चराइज जो है वो लॉक रखता है, मॉइस्चराइज़र को बनाए रखता है लॉन्ग टाइम तक। उसके साथ ही इसकी फ्रेगरेंस भी लॉन्ग टाइम तक स्किन पे बनी रहती है। ये Johnson's baby lotion जो है उसका जो मॉइस्चराइज तो ये करता है, स्किन को अच्छे से करता है, पर लॉन्ग टाइम तक ये, ये मॉइस्चराइज़र को लॉक नहीं कर पाता है और इसकी फ्रेगरेंस लॉन्ग टाइम तक भी नहीं रहती है, तो हमें अगेन वापस रीयूज़ करना पड़ता है डे में दो बार। कंसिस्टेंसी की बात करें तो ये भी थिक है और ये जो है इसके कंपैरिजन में ज़्यादा थिक कंसिस्टेंसी है। आप थोड़ा सा लोशन लेंगे और वो ज़्यादा एरिया जो है वो कवर कर लेता है।
और ये लॉन्ग टाइम तक मॉइस्चराइज रखता है स्किन को। इसकी फ्रेगरेंस बहुत तेज़ है। इसके कंपैरिजन में फ्रेगरेंस जो है इसकी काफ़ी तेज़ है और बहुत अच्छी है, बिल्कुल रिफ़्रेशिंग खुशबू है और बेबी की स्किन पे काफ़ी टाइम तक अच्छी खुशबू रहती है। So all over cotton touch is good. Lotion दोनों अच्छे हैं, आपकी बेबी की स्किन पे डिपेंड करता है कि उसे कितना मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत है। I hope video अच्छा लगा और अच्छा लगा तो झट से लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my video.